हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम, राम राम, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GUGAN JANGIR maths पे। सबसे पहले आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। ये साल आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर के आए, ऐसी मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। आज की क्लास में मैं लेके आया हूं आप सबके लिए एक ज़बरदस्त ट्रिक, जिसकी सहायता से आप सभी CONIC SECTION जैसे कि पैराबोला, हाइपरबोला, सर्कल और इलिप्स को बड़ी आसानी से पहचान पाएंगे, आइडेंटिफाई कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम कुछ क्वेश्चंस ले रखे हैं जो कि जनरल इक्वेशंस है सेकंड डिग्री की। अब इन इक्वेशंस को आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये किस CONIC SECTION को बताते हैं। तो चलिए किस प्रकार आप इनको चेकआउट करेंगे उसके लिए हमारे पास एक ट्रिक है। सबसे पहले आपको क्या करना है कि इन इक्वेशंस को कंपेयर करना है A x square plus B x y plus C y square plus D x plus E y plus F बराबर जीरो के साथ। फिर आपको वैल्यू फाइंड आउट करनी है B square minus four A C. यहाँ पे बी क्या है आपके पास, कोफिशिएंट ऑफ एक्स वाई है, ए क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर है, सी क्या है, कोफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर है। उसके बाद आप B square minus four A C का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। अगर ये वैल्यू इक्वल जीरो आता है, आपको कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है, वो आपके पैराबोला यानी परवलय को क्या करेगा, रिप्रेजेंट करेगा, आइडेंटिफाई हो गया। अगला, यदि B square minus four A C का मान ग्रेटर देन जीरो आता है तो हाइपरबोला यानी अति परवलय बन जाएगा वो। अगर आपका लेस देन जीरो आ जाता है, B square minus four A C का मान लेस देन जीरो आ जाता है, उस कंडीशन में आपको थोड़ा सा फर्दर और जाना है और क्या करना है, आपको वैल्यू देखना है बी का। अगर बी का वैल्यू जीरो आता है, ए बराबर सी आता है तो वो सर्कल होगा, और अगर b not equal to zero आए and a not equal to c आए तो वो क्या होगा, इलिप्स होगा। ठीक है, तो आप इसे अप्लाई करेंगे। चलिए हम क्वेश्चंस पे इसको अप्लाई करके देखते हैं। पहला क्वेश्चन आप देखिए इस पे, इसमें आपको मिल रहा है वैल्यू किसका, यहाँ पे यदि हम वैल्यू फाइंड आउट करें, ए का वैल्यू वन आपके पास, ठीक है, यहाँ पे ए का वैल्यू वन है, बी का वैल्यू कितना है, माइनस फोर है, सी का वैल्यू कितना है, माइनस टू है। तो यहाँ से यदि हम B square minus four A C का मान फाइंड आउट करते हैं तो यहाँ से हमारे पास कितना आता है, सिक्सटीन माइनस करेंगे तो ये प्लस एट हो जाएगा, यानी ग्रेटर देन जीरो आ रहा है। ग्रेटर देन जीरो आने का मतलब ये किसको बताएगा, आपके हाइपरबोला को बताएगा। वेरी सिंपल। नेक्स्ट पे चलते हैं अपने। यहाँ पे हमारे पास देखिए, ये हमारे पास ए का मान एट हो गया, बी का मान आपके पास फाइव हो गया, ठीक है, बी का मान है, सी का मान आपके पास सिक्स हो गया। तो B square twenty five minus four A C आप करेंगे तो four into eight into six, ये क्या आएगा आपके, ये वैल्यू आएगा less than zero, negative value देगा ये। लेस देन जीरो आने पे आपको क्या चेक करना होता है, बी का वैल्यू। यहाँ पे बी आपका क्या है, नॉट इक्वल टू जीरो है and a not equal to क्या है, सी है। इस कंडीशन में ये किसको बताएगा, आपके इलिप्स को बताएगा। ठीक है, ये किसे बताएगा, आपका इलिप्स को शो करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपने। यहाँ पे देखिए आपके पास ए का मान है, ये आपके पास बी का मान है और सी का मान कितना है यहाँ पे? नाइन है। अब इसमें आप b square minus four a c का वैल्यू यदि हम फाइंड आउट करेंगे तो b square five seven six and minus four a c करोगे तो वो भी आपका five seven six equal to क्या आ जाता है? ज़ीरो। इक्वल टू ज़ीरो आते ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? आपके पैराबोला को रिप्रेजेंट कर रहा है। हो गया आइडेंटिफाई। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं अपने। देखिए इसमें आपके पास ए का मान वन और सी का मान, सी का मान भी आपके पास वन और एक्स वाई, बी का वैल्यू क्या आ रहा है? ज़ीरो आ रहा है। ठीक है, बी का वैल्यू हमारे पास क्या आ रहा है? ज़ीरो आ रहा है। तो b square minus four a c यदि हम फाइंड आउट करें तो नेगेटिव आएगा, सिंपल सी बात है। यहां से क्या आएगा? लेस देन ज़ीरो आएगा। तो उस कंडीशन में बी बराबर ज़ीरो है और ए बराबर क्या आ रहा है? सी आ रहा है। बी बराबर ज़ीरो एंड ए बराबर सी, किसको रिप्रेजेंट करेगा? ये सर्कल को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, तो ये शॉर्ट ट्रिक थी, इसकी सहायता से हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं। एक और भी तरीका है यहाँ पे, उस पर अपने बढ़ते हैं। और ये कुछ क्वेश्चंस हैं आपके होमवर्क के लिए क्वेश्चन है, आपको इन सब क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करना है। आइडेंटिफाई करके आपको क्या करना है, सिंपली आपको कमेंट बॉक्स के अंदर इनके आंसर देने हैं। कितने बच्चे सही आंसर देखते हैं, अपने चेकआउट करते हैं। एक और तरीका भी यहाँ पे है कि यदि सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, आर टू वेरिएबल स्क्वायर. अगर आप ये चेक करेंगे कि जो आपके पास जनरल इक्वेशन है, जो जनरल इक्वेशन आपके पास है, क्या उसमें दो वेरिएबल स्क्वायर में आ रहे हैं, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर। ठीक है, अगर दो वेरिएबल स्क्वायर में आ रहे हैं, अगर आपका आंसर नो तो कोनिक आपका क्या होगा, पैराबोला होगा। अगर आपका आंसर नो आता है तो कोनिक आपका पैराबोला होगा। और अगर आपका यस आता है, अगर क्या आता है, यस आ जाता है कि एक्स स्क्वायर भी है और वाई स्क्वायर भी है, then are the sign of the square term different. आपको क्या चेक करना है कि अगर दो पद एक्स स्क्वायर भी आ जाए और वाई स्क्वायर भी आ जाए तो आपको देखना है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट और वाई स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है उनके साइन क्या है। अगर साइन डिफरेंट है, आपका आंसर आता है नो, तो इसका मतलब क्या है, हाइपरबोला है। अगर आपका इक्वेशन आता है यस, देन आप क्या करेंगे, are the coefficient before the square terms equal, कि स्क्वायर टर्म के साथ जो कोएफिशिएंट आ रहे हैं क्या वो सेम है, ठीक है, इक्वल है। अगर आपका आंसर आता है नो तो आपका वो क्या होगा, इलिप्स। अगर आपका आंसर आता है यस तो क्या होगा, सर्कल होगा। ये भी आप ट्राई करेंगे और आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, फटाफट बताइए आज का वीडियो आपको कैसा लगा। ऐसे ही जबरदस्त वीडियो लेकर के मैं आता रहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।